Hey everyone, welcome back to Poonam Pahadi channel. और आज मैं रेसिपी लेके आई हूँ पालक और चना दाल की। ये मुझे बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन लगता है। जिनको पालक पसंद नहीं है उनको आप चना दाल के साथ खिला के देखें, वो दोबारा आपसे ज़रूर मांगेंगे क्योंकि ये बहुत टेस्टी बनता है, ऊपर से इतना हेल्दी है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक गुच्छी पालक की ली है जिसको मैंने साफ़ कर दिया है और अच्छे से वॉश भी कर दिया है। और अगर एक गुच्छी पालक है तो इसके साथ मैंने एक बड़ी कटोरी ये पीला चना लिया है और इसको अच्छे से वॉश करके रात भर मैं भिगोने के लिए रख दूँगी क्योंकि पालक बहुत सॉफ्ट होती है, एकदम कुक हो जाएगी। तो ये फिर अगर भीगी हुई होगी तो और भी जल्दी हमारा दोनों चीज़ें एक साथ कुक हो जाएगी। तो फिर मैंने इसको धो दिया है मॉर्निंग में। अब यहाँ पे मैं इसमें पालक को मैंने रफली चॉप किया है, तो पालक इसी में मैं मिला दूँगी। इसको बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है पालक को क्योंकि ये इसके साथ आराम से बॉईल हो जाएगा। तो अब इसको इसमें मिला के और इसमें दो से तीन सीटी हम लगाएंगे। और मसालों में मैं यहाँ पे सिर्फ अनियन और टमाटो कट करके रखे हैं। और यहाँ पे हमारा साग भी बॉईल हो चुका है चने की दाल के साथ, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से बॉईल हुआ है। और इसको ऐसे करछी की हेल्प से हम मैश कर सकते हैं क्योंकि इतना सॉफ्ट हो चुका है, आराम से मैश हो जाएगा ये। ये देखो अब अच्छे से मैश हो चुका है। और अब चलते हैं तड़के की ओर। तड़के के लिए यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है और ये यहाँ पे दो से तीन खड़ी लाल मिर्च मैं इसमें डाल रही हूँ, उसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और इसके साथ ही ये एक बड़ा स्पून मैंने डाला है ज़ीरे का और इसके साथ ही धनिया मैंने डाला है साबुत वाला। खड़े मसाले का इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और यहाँ पे अब मैं इसमें अनियन डाल रही हूँ। अगर आप इसमें लहसुन कट करके डाल रहे हैं तो यो यहाँ पे आपने अनियन से पहले डालना है। मैं यहाँ पे पेस्ट यूज कर रही हूँ गार्लिक और जिंजर का। अगर आप पेस्ट यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आप गार्लिक को स्टार्टिंग में ही डाल दें अनियन से पहले, उसका बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और यहाँ पे ये एक पिंच के करीब मैंने हींग यूज़ किया है और ये धनिया पाउडर। इसको भी थोड़ी देर इसमें ब्राउन होने देंगे हल्का। और अब इसके बाद इसमें जाएंगे टमाटर। और जब टमाटर जाता है तो इसके साथ हमारा सॉल्ट भी जाता है क्योंकि सॉल्ट इसको कुक करने में हेल्प करता है। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक स्पून सॉल्ट। आप चाहो तो पहले भी इसमें डाल सकते हैं, जब बॉईल करते हैं हम उस टाइम भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने डाला इसमें हल्दी पाउडर और ये रेड चिली पाउडर। चिल्ली को कम ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ करें। और अब थोड़ी देर इसको कवर करके कुक कर लेती हूँ, दो से तीन मिनट। तो यहाँ पे हमारे टमाटर काफ़ी अच्छे से कुक हो चुके हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। और इसमें थोड़ा सा मैं यहाँ पे वाटर ऐड कर दूँगी। तो थोड़ा सा मैंने इसमें पानी डाल दिया था और अब अच्छे से हमारा ये मसाला तैयार हो चुका है। और यहाँ पे मैं आधा चम्मच गरम मसाला ऐड कर रही हूँ इसमें। बस हमारा मसाला तैयार है। अब इसमें बारी है हमारी पालक और दाल डालने की। तो बस लग चुका है तड़का हमारा बिल्कुल सिंपल तरीके से, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं करना है हमने। और इसको आप राइस और चपाती के साथ एक बार ज़रूर टेस्ट करें, आपको बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी। थोड़ी देर इसको कवर कर लेते हैं और थोड़ा सा कुक होने देते हैं। तो कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, इसको राइस के साथ, चपाती के साथ ये ना तो ज़्यादा थिक है और ना बहुत ज़्यादा पतला इसको रखना है। और गार्निश करेंगे हरे धनिए के साथ और इसमें घी का एक या दो स्पून आप डाल दें, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना है। आप यहाँ पर चाहो तो एक ऊपर से भी तड़का लगा सकते हो खड़े मसालों का। वैसे हमने ऑलरेडी यूज़ इसमें कर लिए हैं, ज़रूरत तो नहीं है, पर जिनको बहुत ज़्यादा चटपटा पसंद है तो ऊपर से एक ज़रूर तड़का लगाएँ। और ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर।